ओम नमः शिवाय। दोस्तों, आइए जानते हैं गुरु के कुंभ राशि में जाने से किन छह राशियों की किस्मत खुलने वाली है। देवगुरु बृहस्पति को सबसे बड़े ग्रह का दर्जा प्राप्त है। 20 नवंबर 2021 को 12 साल बाद गुरु ने सभी राशियों का भ्रमण करने के बाद कुंभ राशि में प्रवेश किया है। एक राशि में तेरह माह रहने वाले बृहस्पति की उच्च राशि के अलावा दो, पाँच, नौ और बारहवें भाव में हो या गोचर करे तो शुभ फल देता है। गुरु कर्क में उच्च और मकर में नीच के होते हैं, अर्थात चौथी राशि में उच्च और दसवीं राशि में नीच के होते हैं। तो आइए जानते हैं 20 नवंबर के गुरु के इस गोचर से किन छह राशियों को सबसे ज्यादा फायदा होने वाला है। तो सबसे पहले बात करेंगे मेष राशि की। मेष राशि के लिए बृहस्पति का कुंभ में गोचर ग्यारहवें घर में हो रहा है। आपके लिए अच्छा समय रहेगा। परिवार में सुख और समृद्धि आएगी। अगर आप व्यापारी है तो लाभ के योग बन रहे हैं और नौकरी पेशा है तो पदोन्नति होने की संभावना है। विवाह नहीं हुआ है तो योग बन रहे हैं। घर खरीदने और कोई अच्छा कार्य करने के योग भी बन रहे हैं। कुल मिलाकर आपका भविष्य उज्जवल है। अब बात करते हैं सिंह राशि की। बृहस्पति आपकी राशि के सप्तम भाव में गोचर कर रहे हैं। यह भाव जीवन साथी और साझेदारी का घर है। इसका मतलब यह है कि दाम्पत्य जीवन में खुशियां आएगी और यदि कोई साझेदारी का व्यापार कर रहे हैं तो उसमें लाभ मिलेगा। आर्थिक रूप से यह समय आपके लिए ठीक रहेगा। नौकरी पेशा लोगों को अभी जहां है वही जमे रहना चाहिए। अभी कहीं पर भी निवेश न करें। सेहत में उतार चढ़ाव देखने को मिल सकते हैं। अब बात करते हैं तुला राशि की। बृहस्पति आपकी राशि के पंचम भाव में गोचर कर रहे हैं। यह भाव शिक्षा, संतान और प्रेम संबंध का है। गुरु का इस भाव में गोचर शुभ फलदायी साबित होगा। प्रेम संबंध में सफलता मिलने के योग है। प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी करने वालों को अच्छे परिणाम मिलेंगे। पंचम भाव से गुरु की एकादश भाव में दृष्टि डालेगा, जिसके चलते आपको लाभ मिलेगा। अब बात करते हैं वृश्चिक राशि की। बृहस्पति आपकी राशि के चतुर्थ भाव में गोचर करेगा। यह सुख और माता का भाव है, अर्थात सुख और सुविधाओं का विस्तार होगा। वाहन सुख मिलेगा।
आर्थिक रूप से आप मजबूत होंगे। आपको फालतू के खर्चों पर नियंत्रण रखना होगा। किसी से वाद विवाद होने की संभावना है। सेहत खराब हो सकती है। बच्चों पर विशेष ध्यान रखें, यानी उनकी सेहत और उनकी सुरक्षा का ध्यान रखें। अब बात करते हैं धनु राशि की। बृहस्पति आपके राशि के तीसरे घर में गोचर करेगा। यह गोचर आपके लिए बहुत भाग्यशाली रहेगा। आपको और भी पराक्रम दिखाने की जरूरत है। विवाह और यात्रा के योग बन रहे हैं। बेरोजगार है तो नौकरी मिलेगी। आपके लिए जरूरी है कि आलस्य छोड़कर अपने सपने के पीछे भागना प्रारंभ कर दे, क्योंकि यह समय आपके लिए अनुकूल है। अब बात करते हैं मकर राशि की। बृहस्पति आपके राशि के दूसरे घर में गोचर करेगा। करियर बनाने के लिए यह अच्छा समय है। नौकरी पेशा और व्यापारी वर्ग कोई जोखिम न उठाए। हालांकि आपको इस गोचर का भरपूर लाभ मिलेगा। परिवार में सुख और समृद्धि बढ़ेगी। आर्थिक रूप से अच्छा समय है, लेकिन यदि कोई निवेश कर रहे हैं तो सोच समझ कर करें। तो दोस्तों, यह था गुरु के गोचर से छह राशियों पर पड़ने वाले प्रभाव के बारे में। धन्यवाद।